प्रभातखाबर.com विश्वास्वही रवतार नई डॉक्टर द्यानन सर्फ्रती ने उनके स्वास्थ की जाच की ED कार्याले से बहार निकलने पर डॉक्टर द्यानन ने बताया कि जाच के दोरान पुजा सिंगल का ब्लड प्रिशर एक सो पचास बाई सौव पाया गया है ब्लड प्रिशर बढ़ने के वज़े से ED के अधिकारियों को सला दी गई है को अब पुजा सिंगल को आराम दे साथी पुजा सिंगल के फोजन में नमक की मात्रा कम हो तनाव नले और ब्लड प्रिशर की दवा समय पर लेते रहने का सुझाव दिया गया है पुजा सिंगल के पति अभिसेग ज्या और सीए सुमन कुमार के रिष्टेदार भी ED कार्याले मिलने पहुँचे बुधवार को सरावगी बिल्डर से जुड़े मामले में अतरिक्त जानकारी के लिए स्वास्तिक ग्रूप के विने सरावगी को भी ED कार्याले बुला गया था हालाकि ED कार्याले से बहार निकलते वक्त उन्होंने पताया कि उनमें चान्दमल जैन ट्रस्ट के जमीन से संबंदित चानकारी ली गई उन्होंने ED द्वारा संबंद दिये जाने से इनकार करतिया ED ने पुझा सिंगल से उनके पारिवारिक संपत्ती और उससे जुड़े आर्थिक स्ट्रोत से संबंदित सवाल पूछे जबकि जिला खनन पताधिकारियों से पालू और पत्तर के माइनिंग से जुड़े सवाल पूछे गया है इडी ने जिलाखनन अधिकारियों को अपने अपने जिले में माइनिंग और खनीचों के परिवहन के लिए जारी की गए चालान का ब्योरा देने का निर्देश दिया है बताया जाता है कि सिये सुमन कुमार अपने घर में चब 17.6 सुन्य करोड रुपे के बारे में अब तक सही जानकारी नहीं दे सके हैं वो अब भी महतपूर्ण सूचनाएं छिपार हैं